अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज के व्लॉग का स्टार्ट मैं इस ड्रेस से कर रही हूँ, जैसे कि आप सब देख रहे होंगे। आज है रस्म खीर मेरी जो है वो खीर की रस्म है तो उसी की तैयारी चल रही है, जैसे कि आप देख रहे होंगे। ये प्यारा सा ड्रेस जो है वो मैंने आज के लिए पहनने के लिए निकाला है और मैंने जो है वो आज असल में अपना पूरा जो है लुक चेंज किया था, एक न्यू लुक क्रिएट किया था अपना। लाइक मैंने बाल भी डाई करवाए थे, आ, मैंने ऐश ब्लॉन्ड कलर की हाइलाइट्स ली थी तो उसके ऊपर ये गोल्डन और रेड बहुत उठा और साथ ही साथ जो है वो प्यारा सा जो है मैंने रेड कलर का और गोल्डन कलर का सेट निकाला हुआ है। तो बहुत ज़्यादा अच्छी तैयारी हो गई थी, बहुत ज़्यादा मेरा लुक सबको पसंद आ रहा था कि बहुत अच्छी लग रही हैं, बहुत प्यारी लग रही हैं। मेकअप भी बहुत ज़बरदस्त किया था मैंने इसके ऊपर गोल्डन, रेड, ब्लैक और ग्रीन कलर में, तो बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत ज़्यादा अच्छा लुक क्रिएट हो गया था, बहुत ज़बरदस्त मेकअप हुआ था। और ये मैं पार्लर में थी, अपने जो है बाल डाई करवा रही थी, तो फिर पूरा जो है बाल डाई करवाने के बाद तैयार हो गई और तैयार होने के बाद जो है फिर दावत स्टार्ट हो गई, मेहमान आ गए और फिर बातें बातें हुई काफ़ी सारी और एंजॉय हुआ, मज़े हुए। और फिर ये खाना लग गया था। खाने में जो है वो biryani थी, जैसे कि आप देख रहे होंगे biryani की देके आई थी। बहुत मज़े की biryani थी, बहुत डिलीशियस थी और काफ़ी स्पाइसी भी थी, मज़ा आ गया था और मेहमानों को भी बहुत पसंद आई थी। और साथ में आपको पता है रस्म खीर थी, खीर की रस्म थी, तो इसमें खीर ना हो ऐसा तो हो नहीं सकता, तो साथ में खीर भी थी और ये भी हमने बाहर से ही ऑर्डर करी थी। आ, लेकिन आपको पता है खीर की रस्म जब होती है तो जस्ट एक फॉर्मेलिटी होती है, तो बस वही समझ लें, ये भी वही थी। और सब लोग जो है वो गिफ्ट्स लेकर आए थे मेरे लिए। आइए मैं आपसे अपने गिफ्ट्स भी शेयर करती हूँ कि किसने क्या दिया और कितने प्यारे प्यारे गिफ्ट गिफ्ट्स थे। तो आइए चलें स्टार्ट करते हैं। ये जैसे कि आप देख रहे होंगे प्यारा सा जो है गिफ्ट है, ये जो है बॉडी स्प्रे था, ये मेरी खाला ने मुझे गिफ्ट किया था। बहुत अच्छी इसकी फ्रेगरेंस थी, बहुत प्यारी। यूके से मंगवाया था उन्होंने ये और मुझे इसकी फ्रेगरेंस बहुत ही पसंद आई। देखें कितना क्यूट सी इसकी पैकिंग हुई हुई है, बहुत <laughs> क्यूट लग रहा था मुझे ये, मुझे काफ़ी पसंद आया था। और ये गिफ्ट्स जो आप देख रहे हैं ये मेरी अम्मी ने दिए थे सारे, जो आप देख रहे होंगे सारे रखे हुए। इसमें भी अलग अलग गिफ्ट्स थे, मैं आपको सब लाइन वाइज दिखाऊंगी कि किसमें क्या था। और सब चीज़ें मुझे बहुत पसंद आई, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी मेरी, सब बहुत पसंदीदा थी। और ये देख रहे होंगे आप, ये दो बेड शीट्स हैं, अलग अलग हैं, ये ब्लू और ऑफ वाइट थी, दोनों ही कलर बहुत प्यारे थे। ये ब्राउन और ब्लू जो है ऑफ वाइट जो है ये भी बहुत अच्छी थी, और ये ऑफ वाइट और ब्राउन भी बहुत अच्छी थी, मतलब दोनों मैच कर रहे थे कलर और दोनों ही बहुत अच्छे थे। और ये जो है मम्मी ने मुझे शैम्पू दिए थे, अम्मी को पता है एक्चुअली कि मुझे ये सूट करते काफ़ी लाइफ बॉय, तो मुझे उन्होंने ये गिफ्ट किए थे। और ये आप देख रहे होंगे कितने प्यारे से पंपी हैं, कितने क्यूट हैं। आजकल आपको पता है इस तरह के कितने इन हुए हुए हैं पंपीस। तो ये भी अम्मी ने मुझे दिए हैं, मुझे बहुत पसंद आए ये पंपीस, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत कंफर्टेबल होते हैं। और ये देख रहे होंगे आप प्यारा सा सूट, ये भी अम्मी ने मुझे दिया है, मारिया बी का है ये, बहुत प्यारा सा है। पहन कर तो और भी अच्छा लग रहा था जब मैंने इसको ट्राई किया था। और ये लोशन था साथ में, ये भी मॉइस्चराइजिंग लोशन था, बॉडी लोशन, ये भी अम्मी ने वहीं सऊदीया से ही मंगा कर दिया है मुझे। और ये सूट था मेरे हस्बैंड का, जैसे कि आप देख रहे होंगे पैंट शर्ट और ये जो है शर्ट थी। और ये पाउडर था, ये भी मुझे वहाँ सऊदीया का ही है, मुझे बहुत अच्छी लगती है इसकी फ्रेगरेंस, तो मैंने जो है वहीं से मंगा के दिया। और ये भी वहीं से मंगा के दिया। ये जो है वो पेरिस कलेक्शन का फेस वाश है, ये काफ़ी सूट करता है मुझे, तो ये भी अम्मी ने मुझे दिया। और ये औद जो है आप देख रहे होंगे, शेख अल औद, तो ये भी वहीं सऊदीया से मंगवाया था अम्मी ने। इसकी भी फ्रेगरेंस काफ़ी अच्छी थी, तो ये भी मुझे बहुत पसंद थी, तो मैंने ये भी मुझे मंगवा के दिया। और ये आप देख रहे होंगे ये कप सेट था, ये किसी और मेहमान ने लिया था। और ये कपल का जो है वो कप सेट था, अच्छा था ये भी। गिफ्ट तो देखें गिफ्ट होता है, फिर चाहे वो कितना भी हो, कैस किस किसी भी जो है प्राइस का हो और कैसा भी हो, लेकिन ज़ाहिर सी बात है उसके साथ जो एक वो जुड़ी हुई होती हैं आपकी फीलिंग्स जुड़ी हुई होती हैं, उसकी तो देखें कोई मोल नहीं होता। तो ज़ाहिर सी बात है मैं तो यही कहती हूँ कि मेरे लिए तो गिफ्ट गिफ्ट होता है, चाहे वो कितने का भी हो और कैसा भी हो। और अगर वो चीज़ मेरी पसंदीदा हो फिर तो मुझे ऑब्वियसली बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। लेकिन मुझे एक गिफ्ट कैसा भी हो मुझे बहुत अच्छा लगता है। मुझे मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो कहते हैं कि नहीं हमें एक्सपेंसिव गिफ्ट ही चाहिए और हमें जो है वो हर चीज़ पसंद नहीं आती है और गिफ्ट के नाम पे हमें जो है ना हमारी मर्ज़ी की चीज़ मिलनी चाहिए। नहीं, मैं ऐसी बिल्कुल भी नहीं हूँ। मुझे जो है वो गिफ्ट जो है उससे जुड़ी फीलिंग्स और इमोशंस की जो है वैल्यू पता है और मुझे जो है वो अंदाज़ा है कि जब आप किसी को कुछ देते हैं तो कितनी उसमें फीलिंग्स होती हैं, तो इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगता है गिफ्ट चाहे कैसा भी हो, और मैं उसकी बहुत वैल्यू करती हूँ, कदर करती हूँ, संभाल के रखती हूँ। और ये मिठाई वगैरह जैसे आप देख रहे होंगे, केक है, मिठाई है, ये सब जो है वो गिफ्ट्स के तौर पर ही लाए हुए थे मेहमान, तो काफ़ी सारे गिफ्ट्स हो गए थे। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरा आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। नेक्स्ट ब्लॉग तक इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।